नमस्कार किसान भाइयों, आज के क्यू एन ए सेक्शन में आपका स्वागत है। तो दोस्तों क्यू एन ए सेक्शन में हम क्या करते हैं, आपके वीडियो के नीचे जो comment आते हैं उन्हीं का जवाब देने का यहाँ पे प्रयास करते हैं। हाँ, यहाँ पे हमें सभी सवालों के जवाब तो नहीं दे पाते, लेकिन उसमें से कुछ गिने चुने जो सवाल है जो मेरे को इंपॉर्टेंट लगते हैं तो उसी का जवाब मैं यहाँ पे देने का प्रयास करता हूँ। तो चले फटाफट से शुरुआत करते हैं। तो गौरव मेश्राम जी ने पूछा है कि boom flower kitnashak के साथ मिलाकर स्प्रे कर सकते हैं क्या, मार्गदर्शन करें। तो भाई गौरव जी, आप boom flower का किसी भी कीटनाशक के साथ या फिर फंजीसाइड के साथ बहुत ही अच्छे तरीके से मिक्सिंग भी कर सकते हो, स्प्रेइंग भी कर सकते हो, उससे कोई भी नुकसान आपका आपके फसल में नहीं होगा। तो अगला सवाल पूछा है गौरव सोनकर जी ने पूछा है, ट्राईसाइक्लोजोल कौन से कंपनी का अच्छा होता है? तो भाई ट्राईसाइक्लोजोल जो 75% डब्ल्यू पी फॉर्मुलेशन में आता है वो आप किसी भी कंपनी का लेते हो तो आपको अच्छे रिजल्ट मिल जाते हैं। केमिकल कंपनियों में अगर किसी भी कंपनी का प्रोडक्ट है ट्राईसाइक्लोजोल का, अगर उसके ऊपर लिखा होता है 75% डब्ल्यू पी तो वो अंदर भी 75% ही होता है। लेकिन बायोलॉजिकल कंपनी का कुछ अलग होता है, तो बायोलॉजिकल कंपनियों में आपको एक ब्रांड की आवश्यकता होती है, लेकिन केमिकल कंपनियों में ऐसे कुछ करने की ज़रूरत नहीं है। आपको अगर केमिकल का नेम और परसेंटेज आपको केमिकल कंपनियों के प्रोडक्ट के ऊपर लिखे हुए मिलते हैं तो आप किसी भी कंपनी का इस्तेमाल कर ले, आपको सेम ही रिजल्ट मिलेंगे। थोड़ा बहुत 19-20 का फ़र्क आपको रिजल्ट में दिखने को मिल सकता है। तो अगली comment है हर्षित सिंह जी ने पूछा है, क्या इसे मिलीबग को मारा जा सकता है क्या एसिटामाप्रिड से? हाँ भाई, एसिटामाप्रिड भी नियोनिकोटिन ग्रुप से बिलोंग करता है, लेकिन उससे भी अच्छा और सस्ता वाला जुगाड़ मैंने बता दिया। आप क्लोरोपायरीफॉस या फिर प्रोपेनोफॉस का इस्तेमाल करते हो तो आपका मिलीबग भी बहुत ही अच्छे तरीके से कंट्रोल हो जाएगा। मिस्टर राहुल मीना जी ने comment किया है, करेले में डाउनी मिल्ड्यू आ गया है, क्या इलाज है? तो भाई देखो, करेले जैसी फसल में अगर डाउनी मिल्ड्यू आ गया है, यानी कि आपको आंखों से दिखाई दे रहा है कि बहुत सा मिलीबग सॉरी बहुत सा डाउनी मिल्ड्यू आ गया है, तो ऐसे में आपको कंट्रोल कैसे करना है? तो कंट्रोल करने के लिए आप क्या करें भाइयों कि आप सीधा सीधा एक बोर्डेक्स मिक्सचर का इस्तेमाल कर लेना और टिल के साथ करना भाई। उससे क्या होगा, जो डाउनी मिल्ड्यू आपके फसल के ऊपर आ चुका है तो वो वहाँ पे लॉक हो जाएगा और कॉपर से वो जल जाएगा। तो उसके बाद जो वो फैलने की ज़्यादा कोशिश नहीं करेगा। और ये बोर्डेक्स मिक्सचर का अगर स्प्रेइंग करते हो 200 ग्राम का, तो उसके बाद आपको क्या करना है, एक एम पैंतालीस और एक कैराथेन का आपको इस्तेमाल कर लेना है। तो एम पैंतालीस और कैराथेन का कॉम्बिनेशन जाने के लिए आप ऊपर वाले आई बटन में वो जानकारी डिटेल में पाके वो वाला भी स्प्रेइंग कर सकते हैं। तो अगली comment है शिवार जीरो जीरो सेवन जी की, स्वाधीन प्लस एम्प्लीगो प्लस बावन चौंतीस चलेगा क्या फॉर सोयाबीन सिक्सटी डे? भाई साठ दिन की सोयाबीन की फसल है और अगर उसमें फूल ना हो तो स्वाधीन एम्प्लीगो और बावन चौंतीस बेझिझक चल जाएगा, कोई दिक्कत वाली बात नहीं है। कुमार बोराडे जी ने comment किया है, टोमॅटोला बारा एकसष्ट आणि झिरो झिरो प पचास आणि सल्फर देऊ शकतो का, पंधरा दिवसाचे आहे।
भाई अगर आप टमाटर की फसल में बारह इकसठ और जीरो जीरो पचास देना चाहते हो पंद्रह दिन के फसल के लिए, ये बहुत ही अच्छी चीज़ होगी। इससे क्या होगा, आपके जो टमाटर की फसल में जो इंटरनोड है वो बहुत ही शॉर्ट आने के कारण आपकी जो आगे जाकर जो आप ब्रांचिंग निकालोगे या फिर ब्रांचिंग फोड़ने का प्रयास करोगे तब आपके फूल फूलों की संख्या ज़्यादा होगी और अगर फूलों की संख्या अगर ज़्यादा होती तो फलों की संख्या बढ़ जाती और आपकी उपज बढ़ जाती। तो ज़्यादा ब्रांचिंग के लिए मेरे हिसाब से ये बारह इकसठ और जीरो जीरो पचास का इस्तेमाल अगर आप टमाटर की फसल में एक लगभग पंद्रह दिन के अंतराल में करते हो तो भाई कोई हिचकिचाहट वाली बात तो नहीं है। अगली comment है सागर मुरकुटी जी की, nitrobenzene ट्वेंटी परसेंट आले पिकाला ड्रिपने सोडले तर काय होईल? भाई अगर आले की फसल को अगर आप nitrobenzene ट्वेंटी परसेंट वाला अगर ज़मीन में से देते हो तो आपका जो जो कंदवर्गीय फसलें होती है, आले आले की फसल भी कंदवर्गीय है, आपके हल्दी की फसल हो गई, तो ये सब कंदवर्गीय फसलों को अगर nitrobenzene अगर ड्रिप से जाता है तो वो कंद सड़ने के चांसेस और भी ज़्यादा बढ़ जाते हैं। तो इसका इस्तेमाल अगर आपको करना है तो ऊपर से ही कीजिएगा और जिस फसल में फूलों की ज़रूरत है उसी फसलों में कीजिएगा। बेवजह अगर आप कुछ उल्टा सीधा करते हो तो आपके फसलों में नुकसान होने के भी चांसेस बढ़ सकते हैं। तो अगली comment है दादाराव जंगम जी की, दिव्यराज भाई अभी तक ये इस्तेमाल नहीं किया मगर पहली बार नमक इस्तेमाल करने की सोच रहा हूँ। तूर के फसल को एक एकड़ में कम से कम कितना नमक दे सकते हैं? पंद्रह किलो दे सकते हैं क्या? Please reply. तो दादाराव जंगम जी आप पंद्रह किलो एक एकड़ के लिए डोज मैंने वीडियो में भी बताया तो आप उसका इस्तेमाल कर सकते हो, लेकिन नमक के जो खेती होती है उसकी कुछ नुकसान भी है। तो वो अगर आपकी वाटर होल्डिंग कैपेसिटी आपकी ज़मीन की कम हो तो आप बेझिझक थोड़ा बहुत इसका इस्तेमाल कर सकते हैं, कुछ ज़्यादा करोगे तो आपका नुकसान होगा। एक आध बार आप दो साल में तीन साल में एक बार नमक का इस्तेमाल करोगे तो कोई नुकसान नहीं, लेकिन आपके ज़मीन की वाटर होल्डिंग कैपेसिटी बहुत कम है और ऐसे में अगर आप नमक का इस्तेमाल करना चाहते हो आपकी खेती के लिए तो भाई ये बहुत ही घातक है, इससे आपकी ज़मीन ख़राब भी हो सकती है। तो अरविंद राठौड़ जी ने comment किया है, कॉटन पे जंप की स्प्रे कर सकते हैं क्या? भाई जंप का वीडियो बनना बना दिया है हमने, आप उस वीडियो में देख लेना भाई, सबके सब फसलों में इसका इस्तेमाल कर सकते हैं। भाई जो दवाइयाँ बनती है वो सभी फसलों के ऊपर बनती है, लेकिन जो कंपनियों का रिकमेंडेशन कुछ ही फसलों के ऊपर क्यों होता है, क्योंकि जो गवर्नमेंट के लीगल इशू होते हैं उनको एक लाइसेंस निकालते वक्त उनको बहुत ही अलग अलग फसलों पर ट्रायल लेके उनको दिखाना पड़ता है, गवर्नमेंट का बहुत ही बड़ा प्रोसीजर होता है, इसलिए वो कुछ गिने चुने फसलों के ही नाम वहाँ पे लिखते हैं, लेकिन चलने में तो ये सभी फसलों पे बेझिझक चल जाता है। अमन कुमार जी ने comment किया है, सर फॉस्फेट के साथ जिंक नहीं मिलाना चाहिए ना, बावन चौंतीस और कुमानिल। भाई सही कहा आपने, फॉस्फेट के साथ आपको जिंक नहीं मिलाना है, लेकिन ये तो नहीं कहा कि भाई जिंक सल्फेट या फिर चिलेटेड जिंक। चिलेटेड जिंक आप फॉस्फेट के साथ भी मिलाते हो तो भाई कौन सी दिक्कत है। और कुमानेल में जो जिंक आता है वो भी अलग फॉर्मुलेशन में आता है, तो बावन चौंतीस और कुमानेल तो चल जाता है, कोई दिक्कत वाली बात नहीं। तो फॉस्फेट के साथ आपका जिंक सल्फेट काम नहीं करता, ये आपको याद रखना है भाई।
बप्पादित्य दे जी ने comment किया है, कॉपर ऑक्सीक्लोराइड फ्लावरिंग स्टेज में यूज़ कर सकते हैं क्या? भाई कॉपर ऑक्सीक्लोराइड यदि आप फ्लावरिंग स्टेज में इस्तेमाल करते हो तो आपके फसलों में जो भी फसल होगी उसमें flower dropping सौ प्रतिशत होगी होगी। तो आपको यहाँ पे एक बात ध्यान में रखना है, अगर आपको आपके फसल में फ्लावरिंग स्टेज में अगर कॉपर का इस्तेमाल ही करना है तो कॉपर ऑक्सीक्लोराइड का इस्तेमाल ना करते हुए आपको जो आपका लिक्विड बोर्ड आता है, जिसके ऊपर हमने वीडियो भी बना दिया है, तो लिक्विड बोर्ड का इस्तेमाल करते हो तो आपका कॉपर भी जाएगा, उसके रिजल्ट भी मिलेंगे और आपकी flower dropping भी नहीं होगी। तो ये मेरे लिए, मेरे हिसाब से आपके लिए बहुत ही बढ़िया ऑप्शन रहेगा। महादेव हंगमीरे जी ने comment किया है, एम पैंतालीस बराबर सूडो एंड ट्राइको दे सकते हैं क्या? भाई एम पैंतालीस के साथ आप सूडोमोनास और ट्राइकोडर्मा नहीं दे सकते, क्योंकि एम पैंतालीस कॉन्टैक्ट में काम करता है। यदि ये सिस्टेमिक होता और अकेला इसी प्रोडक्ट में एक ही सिस्टेमिक कंटेंट होता तो आप लग चल सकता था, लेकिन ये कांटेक्ट के साथ तो डालते डालते ही मर जाएगा, तो इसके वजह से आपका ये एक साथ कॉम्बिनेशन नहीं चल सकता है। तो करण लो लोनवे लोनेवंशी जी ने comment किया है, टोमेटो में फ्रूट पर भिंडी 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 सॉरी भिंडी नहीं, बिंदी बिंदी आ रही है, आ, कौन सी दवा डालें? तो भाई बिंदी बिंदी आ रही है यानी कि वो आपका ब्लैक स्पॉट होगा बिंदी बिंदी, तो वो होगा आपका बैक्टीरियल ब्लाइट। तो बैक्टीरियल ब्लाइट के लिए आपको क्या करना है भाई, कॉपर, आप ब्लू कॉपर और स्ट्रेप्टो भी ले सकते हो भाई, आप कोसाइड स्ट्रेप्टो भी ले सकते हैं, या फिर आप लिक्विड बोर्डो और स्ट्रेप्टो भी आपके फसल में दे सकते हैं, जिससे क्या होगा ये आपका जो बैक्टीरियल ब्लाइट है वो बड़ी आसानी से कंट्रोल हो जाएगा। अगली comment है दीपक मीना जी, सोयाबीन में फूल आने पर मोनोक्रोटोफास इस्तेमाल कर सकते हैं क्या? भाई मेरे सवाल का जवाब दे देना। तो दीपक जी आप मोनोक्रोटोफास का फ्लावरिंग स्टेज में बिल्कुल भी इस्तेमाल नहीं कर सकते हो, ये आपके लिए घातक हो सकता है। तो दादाराव जंगम जी ने comment किया है कि मॉलिब्डेनम किस प्रोडक्ट में आता है, मॉलिब्डेनम अलग से किस नाम से आता है, इस पर भी वीडियो बनाओ। तो भाई जंगम जी हमने मॉलिब्डेनम के ऊपर वीडियो डिटेल में बना दिया है, वो कौन से कंपनी का कौन सा ब्रांड आता है, वो दो तरीके के प्रोडक्ट आते हैं, एक आपका अमोनियम मॉलिब्डेनम आता है, एक आपका पोटेशियम मॉलिब्डेनम आता है। तो दोनों के हमने वीडियो बना दिया है। आप चाहो तो अन्न निर्माता प्लस आप यूट्यूब पर सर्च करते हो AnnaNirmata मॉलिब्डेनम, तो आपको हमारा ये वीडियो वाला वीडियो मिल जाएगा, तो उसमें सब जानकारी है, ज़रूर देख लेना। गणेश प्रसाद जी ने comment किया है, सर हमने अभी मिर्च की फसल खेत में लगाई है और उस पर भूरी रोग पाउडरी मिल्ड्यू को कंट्रोल नहीं हो पा रहा है, तो क्या करें? तो भाई यहाँ पे आप एक काम करना, पहले क्वांटाप और कैल्शियम क्लोराइड का इस्तेमाल कर लेना, उसके बाद आपको क्या करना है, डायरेक्ट सल्फर की डस्टिंग करनी। तो सल्फर डस्टिंग से आपका पाउडर मिल्ड्यू बहुत हद तक कंट्रोल हो जाएगा। अभी अभी फसल लगाई है तो वहाँ पे फ्लावर का कोई विषय नहीं है, तो यहाँ पे आप सल्फर की डस्टिंग भी बेझिझक कर सकते हो, जिसको जिससे आपको सौ प्रतिशत कंट्रोल मिल जाएगा।
जयवंत राउत जी ने comment किया है, सर माझी टोमॅटो आता फ्लावर स्टेजला आहे तर चालेल का टिल्ट? तो भाई अगर आपके आपकी फसल अगर फ्लावरिंग स्टेज में है और आप टिल्ट डालना चाहते हो तो भाई टिल्ट आप बेझिझक डाल सकते हो, लेकिन सेटिंग हो गई हुई है आपके अब आधा अधूरी पचास प्रतिशत बीस प्रतिशत अगर आपके टमाटर की फसल में अगर सेटिंग हो चुकी है, फल में रूपांतरण हो चुका है, तब आप टिल्ट का इस्तेमाल नहीं कर सकते। और ये क्यों नहीं कर सकते ये जानने के लिए इस वाले वीडियो के ऊपर आप क्लिक करके वो वाला आंसर पा सकते हो। मिलते हैं अगले वीडियो में। जय जवान जय किसान।